नमस्कार। आज फिर हमारे साथ डॉक्टर नरेश सिंह जुड़ रहे हैं और डॉक्टर नरेश सिंह हमारे साथ अभी हाल ही में जुड़े हैं और मैंने पिछले वीडियो में, जिन लोगों ने पिछला वीडियो हमारा देखा है, नहीं देखा है तो जरूर देख लें, उसमें हमने बताया था कि इनका बैकग्राउंड क्या है, किस तरीके से ये इस फील्ड में आए हैं और हमारे से इनका जो नाता जुड़ा है वो किस तरीके से जुड़ा है, वो सब चीज़ें डिटेल्स उसमें है। उसमें मैं ज़्यादा समय व्यस्त नहीं करना चाहता। तो मैं नरेश जी से सीधे मुद्दे पे आऊंगा। नरेश जी, आपके पिछले साल, पिछले वीडियो में जब हम, हमने आपसे बात की तो हमने एक नए वर्ड को ईजाद कर दिया, सोरोसजीवी, और वो सोशल मीडिया पर इतना वायरल हो गया है कि अब लोग सोरोसजीवी वर्ड को यूज करने लगे हैं।
जी।
तो मुझे लगता है कि इसकी व्याख्या करने की जरूरत है नहीं कि सोरोसजीवी वर्ड हमने किसके लिए किया है इस्तेमाल।
जी।
सोरोसजीवी उन लोगों के लिए हमने इस्तेमाल किया जो, अ, ऐसी संस्थाएं हैं, ऐसे संगठन हैं, तथाकथित एनजीओज हैं, जो काम तो देश के लिए करते हैं लेकिन सोरोसजीवी बने हुए हैं।
जी।
जॉर्ज सोरोस जैसे लोग उन्हें फंड करते हैं और फिर वो उस पैसे का इस्तेमाल हमारी सरकार, हमारी नीतियों के खिलाफ करते हैं या फिर एक प्रोपेगेंडा क्रिएट करने की कोशिश करते हैं।
जी।
तो इसमें थोड़ी सी हमने सीपीआर के बारे में पिछली बार चर्चा कर ली थी, जिसका एफसीआरए लाइसेंस कैंसिल हुआ है अभी हाल ही में।
जी।
तो आप ये बताइए कि इस बारे में आपने और क्या मालूमात की, क्या जानकारियां हैं सोरोसजीवियों के बारे में?
जी। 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 हर्ष जी, आपको नमस्कार और आपके दर्शकों को, यूट्यूब के चैनल के दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार। हमारी पिछली वीडियो पे बहुत प्यार लोगों ने दिया, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आए और मुझे प-, व्यक्तिगत रूप से भी फोन करके लोगों ने बहुत अप्रिसिएट किया इस वीडियो को और पूछा कि ये सोरोसजीवी क्या है जो हर्ष जी ने एक नया वर्ड दे दिया। तो मैं सबको बताया जो आप बता रहे हैं। तो सभी को मैं, जैसे आपने ये हमारी इस सीरीज में सोरोसजीवी की सीरीज में तीसरी वीडियो है। सबसे पहले आपने ये वीडियो शुरू किया था जब सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च के ऊपर आपने बताया था कि किस तरह से उनका एफसीआरए कैंसिल हुआ। तो आज सोरोसजीवी ये कहाँ कहाँ पे फैले हुए और किस तरह से ये सिस्टम है ऑपरेट करता है पूरा, इसको मैं बताऊंगा। और इससे पहले एक चीज मैं दर्शकों को और स्पष्ट कर दूं कि सोरोसजीवी हम केवल उन्हीं व्यक्तियों या संस्थाओं को नहीं कह रहे जिनको फॉरेन फंडिंग मिल गई, बल्कि हमारे आ, आ, उसमें वो सब सोरोसजीवी हैं हमारे विचार से जो वर्तमान व्यवस्था को, हमारे देश की प्रजातांत्रिक परंपराओं को, हमारे देश के विकास को अवरुद्ध करना चाहते हैं और सत्ता के तौर पे एक ऐसे व्यक्ति को देखना चाहते हैं शीर्ष पे जो या तो मौन हो या पप्पू हो, और आ, ये सब अपनी इनके ऐसो आराम आ, लगातार बने रहे, इनकी हवाई यात्राएं बनी रहे, इनके सेवन स्टार्स होटल में रहना बना रहे और इनके विदेशों में अमेरिका में बच्चे पढ़ते रहे, ये सब चीजें होती रहे, बाकी देश का देश भले ही गड्ढे में चला जाए।
हम्म।
तो उन सब लोगों के खिलाफ ये आ, हमारी सोरोसजीवी की मुहिम है और आ, हम आ, इस पे आज और डिटेल में बात करेंगे। आप देखेंगे हर्ष जी की जो ये फॉरेन फंडिंग है ये तीन तरह से ऑपरेट करती है और इसको कंट्रोल करना इतना आसान नहीं है जितना हम समझते हैं कि मोदी जी सब कुछ एक दिन में चेंज कर देंगे। एक दिन में कुछ भी नहीं बदलने वाला, क्योंकि ये गवर्नमेंट के सिस्टम में भी ऑपरेट करती है और फिर एनजीओज में ऑपरेट करती है ये, और तीसरे ये मीडिया में आपकी बिरादरी में सबसे ज्यादा ऑपरेट करती है। मैं बताऊंगा तो आप आश्चर्यचकित रह जाओगे। दूसरे, ये खाली ओपन सोसाइटी फाउंडेशंस के नाम पे ऑपरेट नहीं करती। कई बार क्या होता है कि जैसे ओपन सोसाइटी फाउंडेशंस पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2016 में ओपन सोसाइटी फाउंडेशंस को वॉच list में रख दिया मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की।
हम्म।
वॉच list का मतलब ये होता है कि जो भी फॉरेन फंडिंग आएगी, जिस वॉच list में यदि कोई डोनर है उससे कोई फॉरेन फंडिंग आएगी तो उसका प्रायर सैंक्शन लेना होगा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से, अप्रूवल लेना पड़ेगा, स्वीकृति लेनी पड़ेगी कि भाई हम आपके देश में इतना पैसा भेज रहे हैं और इसी से ऑर्गेनाइजेशन को भेज रहे और इस काम के लिए भेज रहे।
हम्म।
आप हमें
अच्छा, ये नहीं है, इसमें ऐसा नहीं था कि पहले ये था कि भाई पैसा आ गया और फिर बता दो कि हमने यहां से आया। अब पैसा से पहले ही बताना पड़ेगा।
हाँ हाँ, लेकिन ये सिर्फ जो वॉच list में है, जैसे ओपन सोसाइटी फाउंडेशन के लिए है ये, ये 2016 से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की वॉच list में है।
अच्छा अच्छा। हम्म। हम्म।
तो ऐसे ये अलग अलग तरीके से ऑपरेट करते हैं। कई बार ये दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस को पैसा दे देते हैं फॉरेन में और उनको बोलते हैं कि भाई अब आप पैसा भेजो। कई बार ये मल्टीपल डोनर्स इकट्ठे हो जाते हैं और मल्टीपल डोनर्स इकट्ठे होकर के एक फंड बना लेते हैं और कहते हैं कि अब अब इस इस फंड को भेजो, तो उसमें जो है ये नहीं रहता कि भाई अकेले ये ओपन सोसाइटी फाउंडेशन का पैसा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये इस तरह से ऑपरेट करते हैं। अब मैं आता हूँ हर्ष जी आपकी बात पे। आपने जो पहली वीडियो में सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च की बात करी थी कि कैसे उनका एफसीआरए समाप्त हुआ, आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च, ये कोई प्राइवेट एनजीओ नहीं है।
हम्म। हाँ, 1976 से बनी हुई है ये।
तो ये
हम्म।
हाँ, ये कैसे ऑपरेट करते हैं कि हमारे यहाँ पे 1969 में Indian Council of Social Science Research की स्थापना हुई थी।
अच्छा।
जिस तरह से हमारे पास हमारे यहाँ पे Indian Council of Agriculture Research है और उस उसके रीजनल सेंटर्स हैं।
हम्म। हम्म।
जिस तरह से हमारे यहाँ पे Ministry of Science and Technology है और उसके फिर अलग अलग डिपार्टमेंट हैं, जैसे Department of Science and Technology है, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है, और इनके फिर रीजनल सेंटर हैं।
हम्म।
जैसे C S I R S Council for Scientific and Industrial Research, उसके रीजनल सेंटर्स हैं। तो सोशल साइंस रिसर्च को प्रमोट करने के लिए india में 1969 में ये Indian Council of Social Science Research की स्थापना करी गई और इसका पर्पज ये था कि ये रीजनल लेवल पर अपनी इंस्टीट्यूशंस बनाएंगी और वो इंस्टीट्यूशंस रीजनल लेवल पर पॉलिसी रिसर्च करके गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को फीडबैक देंगे ताकि पॉलिसी में चेंजेस किया जा सके और जनता को इसका फायदा हो।
ये मतलब एक अच्छा कॉज था, एक अच्छी पर्पज से बनाई गई।
और एक एक अच्छा पर्पज था। और इसके मेंबर सेक्रेटरी, जैसे इसके मेंबर सेक्रेटरी बड़े बड़े विद्वान लोग रहे हमारे यहाँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी समाजशास्त्र के विभाग के प्रोफेसर थे आंद्रे बतई, वो इसके मेंबर सेक्रेटरी रहे, चेयरमैन रहे। और अभी जो आज की तारीख में है वो मेरे मित्र और मेरे सहपाठी हैं जो मेरे साथ मेरठ विश्वविद्यालय में पढ़े, वी के मल्होत्रा साहब इसके मेंबर सेक्रेटरी हैं ICSSR के, और बहुत प्रभावी तरीके से वो आ, इसकी कार्यविधि को चला रहे हैं।
हम्म।
अब आज की तारीख में वर्तमान में इसके हर्ष जी 24 रीजनल इंस्टीट्यूशंस हैं इसकी
हम्म।
और पांच थीमेटिक रीजनल इंस्टीट्यूशंस हैं। टोटल 29 इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो Indian Council of Social Science Research से जुड़े हुए, ICSSR से जुड़े हुए, और इसके पांच रीजनल सेंटर्स हैं, ऑपरेट करते हैं ईस्ट वेस्ट, नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट में।
हम्म। हम्म।
और शुरू में इनको गवर्नमेंट की बिल्डिंग में या यूनिवर्सिटी प्रेमाइसिस में जगह दी गई थी कि भाई ये यहाँ से ऑपरेट करेंगे और कुछ विद्वान प्रोफेसर्स इनमें जो हैं आ, आ, काम करेंगे। उदाहरण के तौर पे दिल्ली यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर एक इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ, वो बहुत फेमस इंस्टीट्यूट है, बहुत काम किया। इसी तरह से बेंगलोर में है institute of social economic change, वो बहुत अच्छी, सब बहुत सारा अच्छा काम किया इन्होंने। अभी दिल्ली में और भी सारे इंस्टीट्यूट है, तीन चार हैं दिल्ली में, लेकिन दो का नाम मैं आप सोरोसजीवी के संदर्भ में लूंगा। एक है centre for the study of developing society, CSDS कहते हैं उसको, और दूसरी जो है सीपीआर है, सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च, जिसके बारे में आपने डिटेल में बताया। अब इन इंस्टीट्यूशंस में धीरे धीरे क्या हुआ, जो सोरोसजीवी जिनको आप कह रहे हैं लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम जो है, उनके व्यक्ति जो है उन्होंने इन, इन दो इंस्टीट्यूशंस पे कब्जा कर लिया। उसमें एक तो और कब्जा करने वाले कौन व्यक्ति थे, ये या तो रिटायर्ड प्रोफेसर थे या रिटायर्ड ब्यूरोक्रेसी के ब्यूरोक्रेट्स थे या जर्नलिस्ट थे, उनके कब्जे हो गए और ये ओपिनियन क्रिएट करने लगे गवर्नमेंट के लिए।
नहीं, एक मिनट, एक मिनट, थोड़ा सा हमें बताइए, सीपीआर का, सीपीआर किसके लिए बना था, शॉर्ट में बताइए, और CSDS किस लिए बना था?
जी, ये सब पॉलिसी रिसर्च की इंस्टीट्यूशन है। आ, कोई अलग से इनका ऐसा उद्देश्य नहीं था कि भाई ये अलग अलग सब पॉलिसी रिसर्च करनी थी सोशल सेक्टर में इनको,
हम्म। नहीं, CPR, CPR के बारे में तो मैं पहले बहुत बता, बता चुका हूं अपने वीडियो में।
economic and social sector में। हाँ
CSDS के बारे में थोड़ा बताइए, क्योंकि C S, CSDS तो अब आजकल एग्जिट पोल और टीवी चैनल्स के लिए पता नहीं क्या क्या करने में भी आ गई है।
हाँ, सी एस, C S, हाँ, एग्जैक्टली। तो इनका काम क्या था कि जो CSDS है, इसका दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो नॉर्थ कैंपस है उसके पास ही हर्ष जी का एक छोटा सा प्रेमाइसिस है।
हम्म। हम्म।
और कभी आपके योगेंद्र यादव जी 2006 तक वहां पे ये भी प्रोफेसर रहे, CSD, centre for the study of developing society.
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब अमर्त्य, प्रोफेसर अमर्त्य सेन के साथ जॉर्ज सोरोस 2006 में india में आए तो योगेंद्र यादव जी ने एक रिपोर्ट तैयार करी थी, उनको प्रेजेंटेशन दिया था योगेंद्र यादव जी ने जॉर्ज सोरोस जी को।
हम्म।
उसका टाइटल कुछ इस तरह से था कि state of democracy in South Asia.
अच्छा।
तो योगेंद्र, हाँ, योगेंद्र यादव जी तब से जुड़े हुए। फिर योगेंद्र यादव जी वहां पे एग्जिट पोल करने लगे कुछ कुछ आ, और सत्ता को प्रभावित करने लगे। काम इनका यह था,
हाँ, मतलब उन्होंने जो है एक ऐसा रास्ता अपनाया जिससे कि सत्ता के गलियारों में उनकी गूंज होने लगे।
एग्जैक्टली। और इनका यही था कि यदि सत्ता इनको तंग करेगी तो ये सत्ता को तंग करेंगे।
हम्म।
और इसी तरह से सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च का आपने बताया, उसकी यामिनी अय्यर डायरेक्टर हैं जो मनीष शंकर अय्यर की लड़की हैं। और जो swara bhaskar के पिताजी हैं उदय भास्कर, और नेवी में काफी उनका बड़ा पोजीशन था, नेवी के रिटायर्ड अफसर हैं, वो भी वहां पे फेलो थे। लेकिन जैसे ही मोदी जी सत्ता में आए, वो हर दिन टीवी पे आते थे, हमारे देश के स्ट्रेटेजिक और डिफेंस इश्यूज पे बहस करते थे। लेकिन उदय भास्कर जी आपने देखा होगा 2014 के बाद में कहीं भी किसी टीवी चैनल पे आपको दिखाई नहीं दे रहे।
बिल्कुल गायब हो गए।
क्यों क्यों दिखाई नहीं दे रहे? कि हमारे जैसे, आप जैसे हजार लोग ये कहने वाले रहेंगे उनको टीवी चैनल पे भी और ऑफ दी चैनल भी कि भाई आपकी लड़की तो आंदोलन कर रही देश के खिलाफ और आप देश की बात कर रहे हैं, आप, आपका, आप अपना मंतव्य तो स्पष्ट कर दो, परिवार का क्या है।
हम्म।
तो उन्होंने एक तरह से एग्जिट ले लिया डिबेट, टीवी डिबेट चैनल से। अब इनका फंडिंग का पैटर्न क्या था, इन सब इंस्टीट्यूशंस का फंडिंग का पैटर्न क्या है आ, हर्ष जी, कि इनको एक तो गवर्नमेंट फंडिंग मिलती है स्टेट गवर्नमेंट की और सेंट्रल गवर्नमेंट की, वो, वो बहुत थोड़ी फंडिंग होती है, रिसर्च बेस्ड फंडिंग होती है वो जो ICSR के थ्रू मिलती है।
हम्म।
कोई स्टेट गवर्नमेंट कोई अपना रिसर्च स्टडी कराना चाहता है तो वो भी अपने एरिया में जो उनकी इंस्टीट्यूट है उसमें फंडिंग दे सकता है। तो एक तो ये फंडिंग का पैटर्न है। इसके अलावा इन्होंने जैसे CPR और CSDS दोनों के पास एफसीआरए हैं, तो इन्होंने बहुत सारा पैसा जो है एफसीआरए के थ्रू जो है वो ग्रांट मिली इनको, रिसर्च ग्रांट मिली। और आप इनकी वेबसाइट पे जाके देखेंगे वो बहुत बड़ा अमाउंट है, और उसमें ज्यादातर जो डोनर हैं वो या तो यूनाइटेड स्टेट्स के हैं या फिर यूके के हैं, और कुछ एक दो, दो दूसरे यूरोप के कंट्री हैं जैसे फ्रांस है, जर्मनी है। तो ये इनका पैटर्न था। और इन्होंने, क्योंकि ये ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशंस हैं हर्ष जी, तो ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशंस अपने रूल्स रेगुलेशंस बना सकती है। तो इन्होंने इस तरह का कब्जा किया। कायदे में देखा जाए हमारे यहाँ जो यूजीसी के नॉर्म्स हैं, एक रिसर्च इंस्टीट्यूशंस का डायरेक्टर या हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन वो कम से कम पीएचडी होना चाहिए, प्रोफेसर लेवल का व्यक्ति होना चाहिए वो। लेकिन आप आश्चर्य करेंगे कि यामिनी अय्यर जी के पास कोई पीएचडी नहीं है, लेकिन वो CPR की डायरेक्टर है आज की तारीख, वो खाली उनकी मास्टर्स एजुकेशन है। तो ये इस तरह से ऑपरेट करते हैं एकेडमिक्स में घुस करके। फिर क्या हुआ कि 2008 में ओपन सोसाइटी फाउंडेशन ने एक दूसरा फंड बताया। मैं गवर्नमेंट में कैसे घुसे हुए ये एकेडमिक सिस्टम्स में वो बात कर रहा हूं आपसे। 2008 में एक दूसरा फंड बनाया इन्होंने, socio economic development fund, SEDF, और उसका पैसा जॉर्ज ओपन सोसाइटी फाउंडेशन ने वो पैसा, उसका फंड जो है वो एक ओमिडियार नेटवर्क, एक इंटरनेशनल एजेंसी है, उसको दिया। और वहां से वो पैसा कहाँ पे आया? हमारे यहाँ india में आया। किसके पास? इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस के पास। Indian school of business Hyderabad में एक प्रीमियर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है, और वो लंदन स्कूल ऑफ बिजनेस जो है उसके तर्ज पे यहाँ खोला गया था। और उनको इन्होंने बोला कि आप पॉलिसी रिसर्च india में कराओ, पॉलिसी रिसर्च पे अलग अलग टॉपिक के ऊपर जो है रिसर्च प्रोजेक्ट्स कराओ। तो इन्होंने ये गवर्नमेंट में पैठ कर ली इन्होंने, इन्होंने एकेडमिक्स में पैठ कर ली, CPR को एक तरह से हाईजैक करके रखा हुआ। अभी CSDS की सिचुएशन थोड़ा सुधरी है। Centre for the study of developing societies की सिचुएशन क्यों सुधरी है कि जब से वी के मल्होत्रा जी ICSSR में मेंबर सेक्रेटरी हैं, अब क्योंकि ये गवर्नमेंट की ग्रांट है तो उनका ICSSR का नॉमिनी इनकी बोर्ड मीटिंग में वो सब मुद्दे जो उठाते हैं तो वो काफी कंट्रोलिंग हो गई उस पर। दूसरे एक इसके इनके बोर्ड में गवर्नमेंट का नॉमिनी रहता है, तो CSDS में गवर्नमेंट के जो नॉमिनी है वो हमारे राज्यसभा के मेंबर हैं Rakesh Sinha जी, और बहुत वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रहे और बहुत विद्वान है वो, across the education boards and university सब जगह टॉपर रहे अपने टाइम में।
हाँ।
और उन्होंने इतना काम किया हुआ मार्क्सवाद पे और लेनिनवाद पे और अलग अलग पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज पे और जो हमारी राष्ट्रवादी विचारधारा पे एक उनका बहुत वृहद अध्ययन है। तो उन्होंने जब से वो CSDS में गए तो वहां लोगों की दुकानें बंद होने लगी और वहां जो जुनून लोग हैं वही रह गए, और वो अभी इस तरह का काम नहीं कर रहे CSDS वाले। बट CPR का जैसे आपने बता दिया था अपनी उसमें, वो अभी भी इस चीजों में इन्वॉल्व है। अब मैं आता हूं हर्ष जी, ये तो गवर्नमेंट का और एकेडमिक सिस्टम्स में बताया मैंने सोरोस जी भी कैसे घुसे हुए हैं। अब मैं एनजीओज में आता हूं कि एनजीओज में ये कैसे घुसे हुए हैं, और फिर मैं आपकी बिरादरी की बात करूंगा, और मुझे उम्मीद है आपको बुरा नहीं लगेगा जब मैं आपकी बिरादरी की बात।
नहीं नहीं, मुझे अच्छा लगेगा।
तो एनजीओ में एक ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क है, एनजीओ है ये, human rights law network H R L N.
हम्म।
ये एनजीओ किन के लिए काम करता है? ये एनजीओ भारत में रोहिंग्या मुस्लिम जो है उनको लीगल एड और दूसरे इश्यूज पे काम करता है।
हम्म।
किसी एनजीओ ने आज तक कश्मीरी पंडितों को कोई लीगल एड नहीं दी, कोई उनको सपोर्ट नहीं किया।
हाँ सही बात।
और जो सीए क्या था बेसिकली, सीए में एक जो हमारे यहाँ पे पहले से अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से गैर मुस्लिम समुदाय के लोग हैं, हाँ, उस अल्पसंख्यक, उसमें हिंदू भी हैं, बौद्ध हैं, क्रिश्चियन हैं, सिख हैं, वो 31 दिसंबर 2014 से जो यहाँ पे पहले से आए हुए हैं उनको नागरिकता देने का प्रावधान है, ताकि वो एक सम्मानजनक जिंदगी जी सके बेचारे, उनके आधार कार्ड।
अल्पसंख्यक। सिख भी हैं, जैन भी हैं। हाँ बिल्कुल। दिल्ली में बहुत सारे मजनू का टीला एक जगह है दिल्ली का, वहां हजारों हिंदू रहते हैं, पता नहीं कितने सालों से उन्हें आज तक उनके आधार कार्ड, वोटर कार्ड नहीं मिले बेचारों को।
जी, लेकिन आपने देखा होगा सीए और एनआरसी और एनपीआर के आ, आ,
उन्हें कोई लीगल एड नहीं दी किसी ने आज तक। हम्म।
विरोध में कितना बड़ा आंदोलन इन्होंने किया, आ, सो जितने भी सोरोसजीवी थे, और उसमें आपके swara bhaskar तो काफी मुखर थी, आ, आपको पता है इस बात का।
हम्म।
तो ये human rights law network NGO इसके लिए काम कर रहा है। एक फ्रांस में शेरपा नाम का एनजीओ है,
तो ये रोहिंग तो ये रोहिंग्याओं के लिए क्या काम कर रहे हैं, क्या काम करते हैं उनके लिए?
ये उनको लीगल एड देते हैं, सपोर्ट देते हैं, और उनको मेन स्ट्रीम में आ जाएं, उनका आ, आ, उनको सिविल सिक्योरिटी और सिविल फैसिलिटीज सब मिले, उनके ऊपर इशू बेस्ड काम कर रहे हैं, हेल्थ के ये सब चीजों के ऊपर। फिर एक शेरपा एनजीओ है, शेरपा एनजीओ ये फ्रांस में, देखो कहाँ बैठा हुआ, फ्रांस में, जहां पे आपके रवीश कुमार जी हाल में यात्रा करके आए। अब वो कैसी यात्रा, हाँ
गटर में घुस गए थे वो, गटर में घूम के आए वहां फ्रांस के। हम्म।
जी, अब वो कैसी यात्रा थी वो तो भगवान जाने या रवीश कुमार जी जाने, हमें तो पता नहीं ना। रवीश कुमार जी हमें बता के गए थे कि देखो भाई मैं फ्रांस में जा रहा हूँ ना, इतने बड़े आदमी हैं हम कि हमें बता के जाएंगे रवीश कुमार जी। तो ये शेरपा एनजीओ जो है ये फ्रांस का है, इसने रफाल डील के अगेंस्ट में कंप्लेंट करी थी। फिर उसके बाद एक नॉर्थ india में क्रिश्चियन ऑर्गेनाइजेशन है, ET evangelical trust association network है।
हम्म।
और हर्ष मंदार की डिटेल में आपने बात करी, इंदिरा जयसिंह की आपने पहली वीडियो में करी। एक प्रताप भानु मेहता है, उनका एक एनजीओ है अमर्त्य सेन जी के साथ में, नमाती करके एनजीओ है बाहर।
वो भी सब इससे जुड़े हुए हैं। यहाँ तक कि मनीष सिसोदिया और अरविंद केजरीवाल के जो एनजीओ थे कभी आम आदमी पार्टी बनने से पहले,
कबीर फाउंडेशन था मनीष सिसोदिया का तो। हम्म
हाँ, उन सबको भी फॉरेन फंडिंग बहुत मिली। क्योंकि इस समय थोड़ा कम है हर्ष जी, मैं अब आपके बिरादरी के ऊपर आता हूँ।
हम्म।
अब क्योंकि डायरेक्ट फंड नहीं दिया जा सकता, जर्नलिस्ट को डायरेक्ट फंड नहीं दिया जा सकता, क्योंकि आप व्यक्तिगत रूप से एनजीओ तो हो नहीं, आप एक व्यक्ति हो और आपका पेशा है पत्रकार, तो आप आपको एनजीओ, आप नॉन प्रॉफिट तो हो नहीं, आप तो एक व्यक्ति की एंटिटी हो गए, तो आपको पैसे कैसा मिले?
हम्म।
तो इसके लिए एक हर्ष जी एक फंड बनाया गया, उसका नाम रखा गया media development endowment fund, MDEF।
अच्छा।
और किसी को वहम ना हो जाए, किसी को डाउट ना हो जाए कि इसको फंडिंग ओपन सोसाइटी फाउंडेशन की फंडिंग है, इसमें और भी पार्टनर जोड़े गए, मल्टीपल पार्टनर्स जोड़े गए, पैसे के इकट्ठे किए गए, और उससे जो है पत्रकारों को फंडिंग करी गई, उनकी रिसर्च स्टडीज को, उनकी विजिट्स को, उनके लेक्चर्स को फंडिंग करी गई।
हम्म।
और आपको जान करके आश्चर्य होगा हर्ष जी कि उसमें आपके इंडियन एक्सप्रेस के पत्रकार भी हैं, एशियन एज के पत्रकार भी हैं, दी हिंदू, हाँ नाम भी बताऊंगा, पहले मैं ग्रुप बता दूं, दी हिंदू ग्रुप के भी पत्रकार हैं, दी प्रिंट मीडिया का पत्रकार शरद जो शेखर गुप्ता जी हैं, शेखर गुप्ता जी india के पहले पत्रकार थे जिन्होंने वाक दी टाक में जो है जॉर्ज सोरोस का इंटरव्यू किया था।
नाम हो तो नाम बताइए।
आप सोचो, हाँ एनडीटीवी के लिए।
एनडीटीवी के लिए। हम्म, हम्म,
और शेखर गुप्ता जी की जो नजदीकी है गांधी परिवार से छुपी हुई नहीं है।
हम्म,
और चद्दी वायर भी है जिसके सिद्धार्थ वरदराजन है। ये सिद्धार्थ वरदराजन जो, और यहाँ ये अमेरिकन नागरिकता है इनकी सिद्धार्थ वरदराजन की। और यहाँ पे आरफा खानम शेरवानी ऑपरेट करती है india में, इनका दी वायर नेटवर्क जो है।
हाँ।
और ये पहले दी हिंदू के एडिटर थे, एन राम जो ओनर है, फाउंडर है हिंदी हिंदू की, एन राम, एन राम के साथ थे ये।
हम्म,
एन राम से फिर इनकी कुछ गड़बड़ी हुई तो ये फिर अलग से इन, इन्होंने दी वायर बनाया।
हम्म,
अब मैं पत्रकारों में यदि नाम लूं तो बहुत सारी लंबी list है। रितु सरीन एक पत्रकार हैं, श्यामलाल यादव हैं, वैद्यनाथ अय्यर हैं, राकेश कलसियान हैं, मुरली कृष्णन हैं, यूसुफ जमील है, सैयद नचाकत हैं, और बसारत पीर।
हम्म,
बसारत पीर को आप देखते होंगे टीवी चैनल्स में टिबेट पे आते हैं, कश्मीर के, जम्मू कश्मीर के रहने वाले, और ये प्रो पाकिस्तान बात करते हैं, तो बसारत पीर हैं।
बिल्कुल।
एक चित्रांगदा चौधरी हैं, वो इंडियन एक्सप्रेस में भी रही और दूसरे ग्रुप में भी शायद हिंदुस्तान टाइम्स में या कहाँ पे थी, चित्रांगदा चौधरी है, शेखर गुप्ता जी का नाम मैंने बताया। आशुतोष एंड पार्टी का तो कहना ही क्या है, सत्या हिंदी जो इनका एक यूट्यूब चैनल है उस पर रात दिन ये आग उगलते हैं इनके जो इन पैनल है। यहाँ तक कि एक बहुत वृद्ध पत्रकार है, उनका मैं बहुत सम्मान करता हूँ, सतीश कुमार सिंह नाम है उनका, सतीश के सिंह, एस के सिंह, पूर्वांचल के रहने वाले।
एस के
जब राहुल जी की यात्रा चल रही तो उन्होंने यह घोषणा कर दी कि राहुल जी में मुझे मार्टिन लूथर किंग दिखाई देते हैं, मार्टिन लूथर किंग बनेंगे राहुल गांधी आगे चल के।
अच्छा। अच्छा।
तो मुझे बड़ी हंसी आई, मन का बताओ कहाँ एक टाइम था डॉक्टर विद्या निवास मिश्र, राजेंद्र माथुर जी, एसपी सिंह जी ऐसे पत्रकार होते थे। और ये आपने बल्कि आपका अखबार जो चलाते हैं प्रदीप सिंह जी, और आजकल एस के सिंह जी क्या बात करने लगे, वानखेड़े जी जुड़े हुए इनसे, सत्य हिंदी वालों से बहुत सारे जुड़े हुए।
प्रदीप सिंह जी। हम्म,
एक और आज मैं खुल के बता देता हूँ, एक संजय शर्मा करके हैं फोर पीएम के उत्तर प्रदेश के, वो मुलायम सिंह के बड़े खास थे, बड़ी हवा हेलीकॉप्टर यात्राएं करी उन्होंने मुलायम सिंह के साथ में।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
और वो स्वयं इस बात को कहते हैं, कोई मैं नहीं बता रहा, वो स्वयं कहते हैं कि मैं हेलीकॉप्टर, मुलायम सिंह जी जब तक हेलीकॉप्टर नहीं उड़वाते थे जब तक मैं नहीं आ जाता था, तो उन्होंने बड़ी हेलीकॉप्टर यात्राएं करी।
हम्म,
अजीत अंजुम जी हो गए, और बरखा दत्त, रवीश कुमार, राजदीप सरदेसाई, कौन कौन नहीं है सबका।
हम्म,
हर्ष जी सारांश रूप में मैं यदि कहूं तो सबका एक ही उद्देश्य है। सबका उद्देश्य ये है कि जो हमने मधुमक्खी के छत्ते की बात करी थी, मोदी जी ने वो मधुमक्खी का छत्ता खुरच दिया और ये मधुमक्खी की तरह से बिलबिलाते फिर रहे, इधर उधर दौड़ते फिर रहे, काटते फिर रहे। ये ये नहीं सोच रहे कि हमारा 2014 के बाद में हमारे देश को कितना सम्मान और गौरव मिला। आज जी ट्वेंटी के 20 देशों के विदेश मंत्री हमारे यहाँ पे हैं। हमारे देश के प्रधानमंत्री जहां भी जाते हैं इतना बड़ा उनको सम्मान मिलता है। हर्ष जी 2014 से जब पहले हम कभी विदेश जाते थे तो हमारी पता क्या इमेज थी, ग्रुप में लोग हमारे ऊपर कमेंट भी कर देते थे और हमारी इमेज थी रिसीवर की इमेज थी कि ये रिसिपिएंट है, ये कुछ लेने आए, या तो अपना भत्ता लेंगे हवाई जहाज का आने से मांगते हैं, या रहने का लेंगे, या अपना ऑनरेरियम लेंगे।
हम्म। मंग, मंगते हैं ये सब मंगते हैं। हम्म,
और आज हमारी इतनी इज्जत है, हमारे आईटी प्रोफेशनल्स की इतनी इज्जत है कि सब जगह भारत के जो पूरी जनता को, भारत देश को इतने इज्जत से लोग देख रहे हैं कि देखो यार 10 साल में इन्होंने क्या से क्या कर दिया और वर्ल्ड की पांचवी इकोनॉमी बन गए।
आज हर्ष जी परचेजिंग पावर पैरिटी में पूरे वर्ल्ड में हमारा नॉमिनल जीडीपी में हमारा पांचवा रैंक है, परचेजिंग पावर पैरिटी में पूरे वर्ल्ड में हमारा तीसरा रैंक है। तो आज आपको कभी अलग से मैं आपके साथ यूट्यूब पे वीडियो बनाएंगे कि इस किसान आंदोलन ने कितना नुकसान हमारे किसानों को पहुंचाया।
बिल्कुल, उस पर हम बात करेंगे। आपने पहले भी मुझे चर्चा की थी और आपके और टिकैत साहब के जो संस्मरण हैं उनके बारे में भी एक वीडियो जरूर करेंगे।
और और हर्ष जी आप पूर्वी उत्तर प्रदेश बनारस के आसपास का इलाका जाके देखो आज कितने समृद्ध किसान हैं। मुझे इतनी खुशी होती है जब मैं वहां के फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशंस को देखता हूं। लेकिन पश्चिमी उत्तर प्रदेश और हरियाणा और पंजाब में इस आंदोलन ने सब, ये सोरोसजीवी आंदोलन ने सब कुछ बर्बाद कर दिया किसानों का। आज इतने समृद्ध किसान हैं, इस पे अलग से एक वीडियो बनाएंगे फार्मर्स मूवमेंट के ऊपर कि कैसे इन्होंने बर्बाद किया देश को। आज उत्तर प्रदेश में कहीं भी एक भी दंगा नहीं है, और उत्तर प्रदेश में कितना लैंड लॉक स्टेट होने के बावजूद भी कितना फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रहा है उत्तर प्रदेश में। इस सब चीजों से ये सोरे सोरोसजीवी को हर्ष जी बहुत तकलीफ हो रही है। मैं आपकी हिम्मत को बहुत सराहता हूं, प्रशंसा करता हूं। आप राष्ट्रजीवी पत्रकार होने के नाते इन सब से लड़ रहे हैं अपनी पत्रकारिता के माध्यम से, अपने चैनल के माध्यम
नहीं, हम नहीं लड़, हम लड़ नहीं रहे हैं, हम तो, हम तो केवल तस्वीर का दूसरा पहलू लोगों के सामने रख रहे हैं, कोई हमारा पर्सनल एजेंडा जगह कुछ नहीं है।
पहलू पहलू हमारी हमारा कोई पर्सनल एजेंडा नहीं, हमारी किसी से व्यक्तिगत दुश्मनी नहीं, सिर्फ हम ये चाहते हैं कि हमारा देश जो है तरक्की करे और एक जो माल प्रैक्टिसेस थी सिस्टम्स में और प्रोसेस में गवर्नेंस की, वो खत्म हुए धीरे धीरे। बस इतना एजेंडा है हमारा, और कुछ नहीं है।
तो आपने आज अच्छी खासी जानकारी दी। हालांकि जिन संस्थानों के बारे में, जिन एनजीओज के बारे में आपने बताया, मैं उनके बारे में और डिटेल में आपसे पूछता, लेकिन चूंकि समय कम है हमारे पास, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं आपसे उम्मीद करूंगा कि आपने जिस तरीके से CSDS, CPR इनके बारे में विस्तार से बताया, जो बाकी एनजीओज हैं इनके बारे में भी हमें थोड़ा विस्तार से बताएं कि इन्होंने क्या-क्या काम किए और क्या-क्या सही काम किए, क्या-क्या गलत काम किए।
जी जी
जो चीजें हैं इन पर हम अगले वीडियो में आपसे चर्चा करेंगे। और आप हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए।
जी
आपका जो रिसर्च वर्क है उसकी हमारी, हमारे देश को बहुत ज्यादा आवश्यकता है। आप बिल्कुल सक्रिय रहिएगा।
हर्ष जी
और आप, मुझे तो अच्छा लगता है कि आप मेरे कहने पर इतना सब रिसर्च वर्क हमारे चैनल के दर्शकों के लिए लेकर आ रहे हैं और उनको उनके ज्ञान को एनरिच कर रहे हैं। मुझे तो ये मानना है, मैं ये नहीं मान रहा हूँ कि हम किसी लोगों को एक्सपोज कर रहे हैं, हम तो तथ्यात्मक बात कर रहे हैं। और जिन सब लोगों के नाम लिया आपने, पत्रकार बिरादरी, इनके बारे में देखिए, पत्रकार बिरादरी के बारे में तो हमारे देश में कहना आजकल बड़ा ही सरल है। सबसे सॉफ्ट टारगेट तो पत्रकार ही होते हैं, आपको उसे तो यूज किया जाता है, यूज एंड थ्रो है, जो भी सत्ता में रहता है वो उसका यूज करता रहा है।
जी जी।
तो पत्रकारों का तो इसमें कुछ नहीं है। लेकिन जो खासतौर से ये जो एनजीओज आजकल चलाते रहे हैं आज तक, इन पे मैं उम्मीद करूंगा कि आप और डिटेल से लाएंगे कि इनसे कौन-कौन लोग जुड़े रहे।
हम्म हम्म।
जैसे कि आपने योगेंद्र यादव के बारे में और CSDS के बारे में बताया, बाकी जो रोहिंग्याओं के लिए काम करते हैं और दूसरे लोगों के लिए काम करते हैं, इन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो आज, आज के लिए इतना ही, बाकी अगले वीडियो के लिए छोड़ देते हैं।
हाँ, एक पॉइंट मैं ऐड करना चाहता था हर्ष जी, कि ये जो जितने भी सोरोसजीवी हैं, इनकी जो ब्रीडिंग ग्राउंड है वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है।
बिल्कुल। <laughs> जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के आपके संस्मरण मुझे पता है, वो, वो भी अगले वीडियो के लिए रखेंगे।
और मैं, हाँ, मैं अपने <laughs> तो एक वीडियो अलग से बनाएंगे इसके बारे में और बात करेंगे कि वहां
हाँ हाँ, और मैं अपने दर्शकों को ये भी बता दूं कि जो नरेश जी हैं, ये एक समय बड़े मार्क्सवाद और इनसे बड़े इन्फ्लुएंस थे, और इनका जो कड़वा अनुभव है वो इन्होंने मुझसे शेयर किया था, उसको भी हम किसी वीडियो में बिल्कुल अलग से एक एपिसोड उस पर करेंगे और विस्तार से पूछेंगे कि इन, इन लोगों की वास्तविकता क्या है जो समाजवाद की और दूसरी चीजों की बातें करते हैं, और जब इनके, इनके पेरीफेरी में कोई घुसने की कोशिश करता है तो उसे किस तरीके से ये निकाल के बाहर फेंक देते हैं। नरेश जी, हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
जी।
अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी।
Thank you हर्ष जी। और हर्ष जी, आप एक बार फिर से दर्शकों को याद दिला दो, मेरा चैनल थोड़ा सब्सक्राइब करें।
हाँ, मैंने चैनल आपका देखा Dr Naresh Singh के नाम पे, उस, आपने उसमें कई सारे वीडियो भी डाले हुए हैं।
हाँ जी, उसमें मैं बच्चों के
वो बिल्कुल दर्शकों से निवेदन है कि वो नरेश जी का चैनल जरूर आप शेयर, वो सब्सक्राइब कर लें।
उसमें मैं बच्चों के लिए वीडियो डालना चाहता हूँ, एजुकेशनल वीडियो डालूंगा आप बच्चों के युवाओं के लिए, तो उसका सबको फायदा हो। ठीक है हर्ष जी, thank you, नमस्कार।
बिल्कुल, धन्यवाद।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।